देव दिपावली के मौके पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी अपने संसद्यक शेत्र उत्तर प्रदेश के वारांसी में पहुंचे इस दोरान पीम मोधी ने बटन दबाकर वारांसी प्रियागराज सिक्स लेन हाईवे का लोकारपन किया इसके बाद उनके पूरे भाषण में देव दीपावली की जगह किसान ही चाय रहे गौर करने वाली बात है कि खजूरी में प्रधान मंत्री मोधी ने करीब 40 मिनट तक लोगों को संबोधित किया इस दोरान करीब 30 मिनट तक वह किसानों के मुद्दों पर ही बोलते रहे गौर तलब है कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने अपने भाषण में MSP से लेकर कृशी कानून तक पर चर्चा की उन्होंने कहा कि हमारी सरकार मंडियों को और आधुनिक बनाने के लिए करोडों रुपे खर्च कर रही है उन्होंने कहा कि नए कानून के तैट मंडियां और MSP नहीं हटाये जा रहे हैं अगर कोई पुराने सिस्टम से लेंदेन को उचित समझता है तो नए कृशी कानून में कोई रोक नहीं लगाई है नए कृशी सुधारों से नए विकल्प और नए कानूनी संरक्षन दिये गए हैं पुर्धानमंत्री मोधी ने अपने भाशन के दोरान विपक्ष पर जमकर निशाना साधा उन्होंने कहा कि आपको याद रखना है कि यहीं लोग पी-म किसान सम्मान निधी को लेकर सवाल उठाते थे यह लोग अफ़ा फैलाते थे कि मोधी ने एक बार पैसा दिया है दो बारा नहीं देगा वही एक राज्या ने तो किसान सम्मान योजना को लागू ही नहीं होने दिया ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें थेन्यवारी थेन्गेट एंटर्प्राइब